ओम शांति। आज का हमारा विषय है एका नामी के अवतार बनो। प्यारे बाबा अपने हर बच्चे को खिले हुए रूहानी गुलाब जैसा देखना चाहते हैं। आधा खिला हुआ नहीं, पूरा खिला हुआ। खिला हुआ फूल कितना अच्छा लगता है, सभी कितने मजे से देखते हैं। लेकिन वही फूल जब मुरझा जाता है तो क्या करते हैं? किनारे कर देते हैं। यहाँ बाप दादा किसी को किनारे करते नहीं है, लेकिन वो अपने आप किनारे हो जाता है। बाबा ने कहा राजयोग का अर्थ है आत्मा और परमात्मा का मिलन। तो मिलन में क्या करती हैं? खुशी से नाचती हैं और दिल से बाप दादा की महिमा के गीत गाते हैं। तो आप भी गाते रहो और नाचते रहो। सीजन भी गाने और नाचने की है, तो नाचो और गाओ। कभी-कभी बच्चे नाचने और गाने के इस मार्ग को जानबूझ करके मुश्किल मार्ग बना देते हैं। है तो सहज, मुश्किल नहीं है। बाबा जानते हैं तिरसठ जन्म भक्ति में बहुत मेहनत का जीवन जिया है, इसलिए अभी सहज है। लेकिन कभी-कभी मुश्किल लगता है। क्यों? इसलिए जैसे कोई चलते चलते अपना रास्ता भूल जाए और दूसरे रास्ते पर चला जाए तो मुश्किल लगेगा ना। तो ज्ञान का जीवन सरल है, ब्राह्मण जीवन सहज है, लेकिन ब्राह्मण बनते बनते क्षत्रिय बन जाते हैं और क्षत्रिय का काम है लड़ाई झगड़ा करना, तो वो तो मुश्किल लगेगा ही। युद्ध करना मुश्किल होता है और मौज में रहना आसान होता है। आज शिव जयंती है।
और शिव जयंती के निमित्त दो बातों का बहुत महत्व होता है, एक व्रत और दूसरा जागरण। तो आप सब बच्चों ने पक्का व्रत धारण किया ना? पक्की चीज अच्छी लगती है, कच्ची चीज पसंद नहीं आती है। तो पहला पहला व्रत लिया संपूर्ण पवित्रता का, बाबा ने धारण करवाया और आप बच्चों ने धारण कर लिया। लेकिन संपूर्ण पवित्रता केवल ब्रह्मचर्य नहीं है। संपूर्ण पवित्रता अर्थात ब्रह्मा बाबा के समान मन, वचन, कर्म, तब कहेंगे ब्रह्मचारी भी और ब्रह्मचारी भी। संकल्प में भी पवित्रता का महत्व, वाणी में भी पवित्रता का वाइब्रेशन और कर्म में भी कर्म योगी जीवन, इसको कहते हैं ब्रह्मचारी। आप सबने ब्रह्मा बाबा को देखा, एक एक बोल महावाक्य था, साधारण वाक्य नहीं। आप सब बच्चे साधारण नहीं हो, अलौकिक हो। अलौकिकता का अर्थ है पवित्रता। इसलिए हर बच्चा अपना टीचर बन करके रोज रात को अपना चार्ट चेक करे कि आज मन, वचन, कर्म की परसेंटेज क्या रही, और उस परसेंटेज के आधार पे अपने आप को मार्क्स देना। मार्क्स तो सौ में से सौ लें, बाबा की ऐसी शुभकामना है। दूसरों को मत देखना। कई बच्चे दूसरों का चार्ट बहुत देखते हैं क्योंकि वो सहज लगता है, पर दूसरों को नहीं देखना है, खुद को देखना है। बाबा ने कहा ये देखो कि प्रतिदिन की मेरी परसेंटेज परिवर्तन की कितनी है, और परिवर्तन भी ऊंचाई पर चढ़ने का होना चाहिए, गिरने का नहीं होना चाहिए। बाप दादा सब बच्चों का, चाहे लास्ट है चाहे फास्ट है, कभी-कभी चार्ट देखते हैं, हमेशा नहीं देखते हैं। तो बाबा ने जो चार्ट देखा उसके आधार पर इशारा दे रही हैं कि अभी भी जो फाउंडेशन है संकल्प शक्ति, वो वेस्ट ज्यादा और नेगेटिव उससे थोड़ी कम है।
अपनी संकल्प शक्ति का सदुपयोग आत्म कल्याण और विश्व कल्याण के प्रति करने में बढ़ाओ, क्योंकि जब संकल्प श्रेष्ठ बनेगा तो वाणी और कर्म अपने आप श्रेष्ठ बन जाएंगे। जो संकल्प व्यर्थ जाते हैं, नेगेटिव होते हैं, उनका परिवर्तन करो और विश्व कल्याण में लगाओ। बाप दादा संकल्प शक्ति को सबसे बड़ा खजाना मानते हैं, इसलिए संकल्प शक्ति की इकोनॉमी के अवतार बनो। शिव जयंती को कहते हैं भगवान शिव के अवतरण का दिवस। तो आज भगवान के अवतरण दिवस पर आप बच्चे भी इकोनॉमी के अवतार बन जाओ। जब संकल्प का खजाना सही तरीके से यूज होने लगेगा तो बाकी सब खजाने भी अपने आप सफल होते जाएंगे। बाबा ने कहा, संसार में कुछ भी होता रहे, आप बच्चे निर्भय और हर्षित होकर के खेल देखो। खेल में कभी खून होता है, कभी प्यार होता है, कभी लड़ाई होती है, कभी अच्छी बातें भी होती हैं। तो खेल देखते हुए कोई घबराता है क्या? उसके मन में सवाल उठता है क्या कि ये क्यों हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ? नहीं, मजे से खेल देखते। तो आप भी दुनिया के खेल को मजे से देखो। अगर खेल देखते आप घबरा गए, डर गए, तो इसका इफेक्ट आपकी स्थिति पर आएगा। खेल में अगर अच्छा दृश्य आया तो स्थिति अच्छी हो जाएगी, नेगेटिव दृश्य आया तो आपकी स्थिति भी हिल जाएगी। इसलिए घबराओ नहीं, खेल देखो, खेल का आनंद लो, लेकिन क्यों क्या का संकल्प भी कभी अंदर में पैदा मत होने दो। प्रकृति हलचल करती है तो आप क्यों घबराते हो? आप प्रकृति के मालिक हो, आपने प्रकृति को ऑर्डर दिया है कि दुनिया की सफाई करो और उसको आपने बड़ा सा झाड़ू पकड़ा दिया है, तो अब वो आपका ऑर्डर मान करके सफाई कर रही है, तो आप घबरा क्यों रहे हो? साक्षी होकर के प्रकृति जो कुछ कर रही है उसका आनंद लो।
मन बुद्धि को शक्तिशाली बनाए, अपनी अचल अडोल स्थिति में टिक जाओ। आप अलौकिक हो, साधारण नहीं हो। घबराना आपका काम नहीं है। दुनिया के लोग घबराते हैं, हलचल में आते हैं। आप तो साक्षी हो के सब कुछ देखते हुए अपने विश्व कल्याण के कार्य में बिजी रहो। अगर मन बुद्धि बिजी रहेंगे तो निर्भय बन जाएंगे, बिजी नहीं रहेंगे तो भय का वार होगा। इसलिए मन बुद्धि को लाइट हाउस की स्थिति में स्थित करो, चारों तरफ लाइट फैलाने की सेवा करो। इससे साक्षी दृष्टा बन जाएंगे, अचल अडोल बन जाएंगे। फिर बाबा ने कहा, कैसी भी परिस्थिति हो लेकिन अपनी बुद्धि की लाइन को क्लियर रखना। क्यों, क्या, ये सब बुद्धि में भरने मत देना। ऐसा समय भी आने वाला है कि ना आपकी ईमेल चलेगी, ना फोन चलेंगे, ना इंटरनेट होगी, अर्थात साइंस के साधन काम नहीं करेंगे। लेकिन जो साइलेंस की शक्ति है उसको आप कहीं भी रहते, किसी भी परिस्थिति में स्पष्ट रूप से प्रयोग में ला सकेंगे। अगर आपकी स्थिति एक मैं और एक मेरा बाबा इस स्मृति से अचल अडोल है तो आप बाप के डायरेक्शन को स्पष्ट रूप से तुरंत कैच कर पाएंगे। इसलिए साइंस के साधनों का भले प्रयोग करो, लेकिन साधनों के अधीन मत हो जाओ। न्यारे होकर के इन साधनों को सेवा में लगाओ। साधन आपके लिए हैं, आप इनका भरपूर लाभ उठाओ। स्व उन्नति में और सेवा में इन साधनों को यूज करो, लेकिन यूज करते हुए भी बुद्धि की लाइन को कहीं भी अंगेज मत होने दो। बुद्धि की लाइन को हमेशा क्लियर रखो। बुद्धि की लाइन को क्लियर रखना, इसी को बाबा दूसरे शब्दों में कहते हैं सच्चाई और सफाई।
सच्चे दिल पे साहिब राजी, सच तो बिठो नच। सच्चे पर भगवान बहुत जल्दी प्रसन्न होता है और वर्तमान समय इस सच्चाई की बहुत आवश्यकता है। तो खुद के प्रति सच्चाई, परिवार के प्रति सच्चाई और बाप के प्रति सच्चाई, इसको सदा बना करके रखना। अगर अचानक हलचल हो जाए, प्रकृति में भी हलचल, मानव आत्माओं में भी हलचल, तो आप क्या करेंगे? आपकी सुरक्षा का साधन क्या है? तुरंत अशरीरी, विदेही और आत्म अभिमानी स्थिति में टिक जाओ। यही सेफ्टी का बड़े से बड़ा साधन है। इसलिए बाबा बार बार बच्चों को याद कराते हैं कि थोड़ा भी समय मिले तो अशरीरी होने का अभ्यास करो। मन, बुद्धि, संस्कार तीनों के ऊपर कमांड रखो, ताकि हलचल के समय आप बुद्धि को जितनी देर चाहें, जहां चाहें वहां टिका सके। अगर मन और बुद्धि कंट्रोल में है तो बाह्य परिस्थिति आपका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकेगी। इसलिए समय प्रति समय ड्रिल करते रहो, एकाग्रता के अभ्यास को बढ़ाते रहो। यही आप बच्चों की सेफ्टी का साधन है और इसका आधार है संकल्पों की एकानामी। ओम शांति।